हरे Krishna. श्रीमद् भगवद गीता अध्याय अठारह श्लोक संख्या एक। Krishna प्रभु उच्चारण करेंगे हमारे साथ?
जी प्रभु जी प्रभु जी इमेज थोड़ा सा ये इस तरह आ रहा है मतलब क्लियर नहीं है।
आपके पास नोट्स होना चाहिए, मेरे भरोसे क्यों बैठे हैं?
वीडियो ऑफ है प्रभु।
हरे Krishna. श्रीमद् भगवद गीता अध्याय अठारह श्लोक संख्या। अर्जुन वाच।
अर्जुन वाच।
अर्जुन वाच।
अर्जुन उवाच।
संन्यासस्य महाबाहो।
संन्यासस्य महाबाहो।
तत्त्वमिच्छामि वेदितुम्।
तत्त्वमिच्छामि वेदितुम्।
त्यागस्य च हृषीकेश।
त्यागस्य च हृषीकेश।
पृथक् पृथक् केशिनिषूदन।
पृथक् केशिनिषूदन।
अर्जुन वाच।
अर्जुन उवाच।
संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वमिच्छामि वेदितुम्।
संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वम् इच्छामि वेदितुम्।
त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन।
त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन।
श्रीमद् भगवद गीता अध्याय अठारह श्लोक संख्या एक। अर्जुन वाच। संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वमिच्छामि वेदितुम्। त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन।
अर्जुन उवाच। संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वमिच्छामि वेदितुम्। त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन।
अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वम् इच्छामि वेदितुं त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन। Hari बोल।
हरे Krishna. अर्जुन वाच संन्यास स महाबाहो तत्त्वमिच्छामि वेदितुं त्यागस्य त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् निषूदन। हरे Krishna.
हरे Krishna प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहो त्वमि त्वं तत्त्वम् इच्छामि वेदितुं त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन। दंडवत प्रणाम प्रभु जी।
हरे Krishna प्रभु, दंडवत प्रणाम। हरे Krishna प्रभु, दंडवत प्रणाम। अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहु तत्त इच्छामि वेदितुं त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदनम्। हरे Krishna प्रभु।
hari बोल। नेक्स्ट पढ़िए माता जी।
हरे Krishna प्रभु जी। अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वमिच्छामि वेदितुं त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन। हरे Krishna प्रभु जी।
नेक्स्ट।
हरे Krishna प्रभु जी दंडवत प्रणाम। अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वमिच्छामि वेदितुं त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन। हरे Krishna.
Very nice.
हरे Krishna प्रभुजी।
Hare Krishna.
अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वम् इच्छामि वेदितुं त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन।
Next.
हरे Krishna अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वम् इच्छामि वेदितुं त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन। हरे Krishna
Very nice, good. Next.
Hare Krishna Prabhu ji, दंडवत प्रणाम।
दंडवत।
अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वमिच्छामि सुवेदितुं त्यागस्य च हृषीकेश पृथिके शिनिषूदन। हरे Krishna प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
हरे Krishna. Yes, next.
Hare Krishna Prabhuji.
Yes please.
Arjun उवाच संन्यासस्य महाभावो तत्त्वमिच्छामि वेदितं त्यागस्य च हृषीकेश पृथ्- पृथ्केश
Very nice. पृथक् केशी निषूदन।
पृथक् केशी
निषूदन मानी है ना, अगर अनुस्वार रहेगा तब होगा।
निषूदन।
Okay good, very nice, good.
पृथक् केशिनिषूदन।
Okay next,
Hare Krishna Prabhu ji. अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वमिच्छामि वेदितुं त्यागस्य च हृषीकेश पृथक्
with केसी निषूदन, वेरी नाइस माता जी, hari बोल।
निषूदन। हरे।
नेक्स्ट सोनाक्षी माता जी, या दंडवत।
प्रभु दंडवत प्रणाम। अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वमिच्छामि वेदितुम् त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन।
ओके,
हरे Krishna दंडवत प्रणाम।
हरे Krishna माता
हरे Krishna.
जी, यस।
अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वं मे इच्छामि वेदितुं त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन।
ओके, तो सब लोग पढ़ लिए हैं और चलिए शब्दार्थ देखते हैं इसका। अर्जुन वाच, अर्जुन ने कहा, संन्यासस्य संन्यास का, महाबाहो हे बलशाली भुजाओं वाले, तत्वम सत्य को, इच्छामि चाहता हूँ, वेदितुम जानना, त्यागस्य त्याग संन्यास का, च भी, हृषीकेश हे इंद्रियों के स्वामी, पृथक भिन्न रूप से, केशि निषूदना हे केशी असुर के संहारता। अनुवाद एवं तात्पर्य श्री Krishna कृपा मूर्ति यशी भक्ति वेदांत स्वामी SrilaPrabhupada के द्वारा। जगत गुरु SrilaPrabhupada की जय। SrilaPrabhupada अनुवाद में लिख रहे हैं क्या? अर्जुन ने कहा, हे महाबाहु, मैं त्याग का उद्देश्य जानने का इच्छुक हूँ और हे केशी निषूदन, हे हृषीकेश, मैं त्यागमय जीवन संन्यास आश्रम का भी उद्देश्य जानना चाहता हूँ। जगत गुरु SrilaPrabhupada की जय। हरे कृष्णा। तो आप सभी का आज के इस अध्याय में, आज के इस क्लास में स्वागत है। ये हम लोग थोड़ा इसके संस्कृत को समझने का प्रयास करते हैं। बहुत अच्छा श्लोक है, बहुत अच्छा चैप्टर भी है, ठीक है। तो यहाँ पे भगवान कह रहे हैं, पहले अर्जुन का प्रश्न है। अब देखिए, अर्जुन वाच, अर्जुन ने कहा, क्या कहा? संन्यासस्य महाबाहो। महाबाहो यहाँ पर कौन है? कौन है?
Krishna.
Krishna.
Krishna Krishna.
यस, क्यों जनरली यहाँ पे अर्जुन को भी बहुत जगह ये रिफर किया जाता है, लेकिन यहाँ पर Krishna को भी, Krishna को रिफर किया जा रहा है। तो Krishna, अर्जुन बोल रहे हैं तो Krishna को ही बोलेंगे, है ना। तो ऐसे महाबाहु जनरली गीता में अर्जुन को बोला गया, लेकिन यहाँ पर भगवान Krishna को बोला जा रहा है। तत्वम इच्छामि वेदितुम, मैं जानना चाहता हूं कि संन्यास क्या है, त्यागस्य च, है ना। और त्याग क्या है? ऋषिकेश, हे इंद्रियों के स्वामी, पृथक केशी निषूदन, केशी को मारने वाले, है ना। तो क्या कह रहे हैं कि त्याग क्या है, संन्यास क्या है, बताइए हे ऋषिकेश, हे केशी को मारने वाले, अब बताइए। तो भगवान को यहाँ पे किन तीन शब्दों से इंगित किया जा रहा है, आप लोग बता सकते हैं? तीन शब्द भगवान के लिए यूज किया गया, बताइए।
महाबाहो ऋषिकेश और
महाबाहो केशिनिषूदन।
और ऋषिकेश।
ऋषिकेश, गुड, थ्री शब्द, ठीक है। तो अब पृथक मतलब आप लोग समझते हैं, पृथक मतलब क्या होता है?
अलग होना।
अलग होना, है ना।
अलग।
तो अगर सन, तो यहाँ बहुत सुंदर बता रहे हैं कि अगर संन्यास और त्याग एक ही बात है तो समझाइए, अगर उनमें भेद है तो समझाइए। श्लोक मतलब समझ रहे हैं ना, तत्व में बताइए, अच्छे से ठीक ठीक बताइए। तो वैसे तो कहने की बात नहीं है, भगवान ठीक ठीक ही समझाएंगे। अब भगवान को क्या कहा जाए, प्रभु ठीक ठीक से समझाइएगा, ऐसा नहीं, लेकिन प्रश्न समझ रहे हैं, पूछ रहे हैं कि संन्यास क्या है और त्याग क्या है, क्या यह दोनों एक ही वस्तु है या फिर अलग अलग वस्तु है? अलग अलग वस्तु है तो फिर अच्छे से बताइए। बहुत बार लोगों को नहीं पता होता है संन्यास का मतलब क्या है, त्याग का मतलब क्या है। वैसे ये बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आपने देखा होगा बहुत लोग हम लोग को बोल सकते बोल देते हैं अरे आप लोग तो शादी नहीं करते हैं ना, अरे भाई हम व्हाइट में हैं। या फिर सेफ्रन वालों को पूछ देते हैं आप लोग तो शादी नहीं करेंगे, हाँ सेफ्रन का अर्थ ही है शादी नहीं करना तो नहीं करेंगे, समझ रहे हैं ना, तो उसी में वो प्रोग्रेस करेंगे। तो वही बता रहे हैं संन्यास क्या है, त्याग क्या है। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, सुनिए। अर्जुन वाच, अर्जुन ने कहा हे महाबाहु, मैं त्याग के उद्देश्य को जानना, जानने का इच्छुक हूँ, और हे केशिनिषूदन, हे ऋषिकेश, मैं त्याग में जीवन संन्यास आश्रम का भी उद्देश्य जानना चाहता हूँ। अब आप देखिए कि क्यों उनको ऋषिकेश कह रहे हैं, क्यों उनको केशिनिषूदन कह रहे हैं, ये आपको बहुत अच्छे से गीता भूषण टीका में समझ में आएगा, ठीक है। तो गीता भूषण टीका, अब जो लोग फर्स्ट टाइम आए हुए हैं, जो गीता भूषण टीका नहीं जान रहे, उनके लिए क्या दूं, ये कौन सी टीका है, हमने लिखा है ये गीता, ये गीता भूषण टीका किसने लिखा है, बताइए बताइए।
बलदेव विद्याभूषण जी।
ठाकुर बलदेव विद्याभूषण जी ने लिखा है, ठीक है। और उनको ही SrilaPrabhupada 80% आप देखेंगे, 80 टू 90% SrilaPrabhupada उनको ही फॉलो करते हैं, ठीक है, और उनको ही समर्पित किए गए किया गीता। तो पहले कह रहे हैं कि गीता के 18वें अध्याय में भगवान सारे गीता के विषयों को सार रूप में प्रस्तुत करेंगे और भक्ति के रहस्य को प्रस्तुत करेंगे और भक्ति के अंतर्गत शरणागति को प्रस्तुत करेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छा बता रहे हैं ना। क्या बता रहे हैं कि भक्ति का रहस्य क्या है। आगे श्लोक आएगा, मन मना भव मद भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु, एक श्लोक था, फिर यहां भी आएगा।
जो आएगा उसके द्वारा भगवान के धाम की प्राप्ति प्राप्ति हो सकती है, आप जानते हैं इसको। और इस प्रकार से भगवान की भक्ति किस प्रकार से सरल ली जाती है, यह सब अठारहवें अध्याय में आखिरी में बताएँगे। और गीता का विषय जो पूरा है छह छह अध्याय करके, उसके बाद छह अध्याय, उसके बाद छह अध्याय, तो उसको भगवान समराइज करके बताएँगे। इसलिए इसको कहा जा रहा है उपसंहार। उपसंहार मतलब समझ रहे हैं, भगवान क्या कर रहे हैं, फाइनली समरी दे रहे हैं, समराइज कर रहे हैं, एक समरी फॉर्म में यहाँ पे रख दिया गया अठारहवें अध्याय को। इसीलिए अगर हम नहीं सुन पाए हैं वन टू सेवन तो डोंट वरी, आप अठारहवें अध्याय को सुन रहे हैं तो आप थोड़ा बहुत समझ जाएँगे, ठीक है। उसके बाद अगर भगवान की इच्छा हुई तो हम लोग पुनः Bhagawad Gita class लेंगे, आप घबराइए नहीं। लेकिन फिर भी एक चीज ध्यान रखिए कि भाई हम समझ जाएँगे Bhagawad Gita को, अगर ये अच्छे से पढ़ लिए तो हम समझ जाएँगे। इसमें किसी प्रकार का ये मतलब ये नहीं कहा जा सकता कि नहीं समझेंगे, समझ जाएँगे, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से खाली सुनने का प्रयास करिए, अगर सुनेंगे तो भगवान की कृपा से बहुत सुंदर तरीके से Bhagawad Gita समझ जाए। संदेह से युक्त अर्जुन ने संन्यास शब्द के अर्थ के संबंध में पूछा, जिसके विषय में भगवान ने सर्वकर्माणि मनसा संन्यास्यास्ते सुख सुखम वशी, गीता 5.13 है ना, इत्यादि श्लोक में वर्णन किया था। Bhagawad Gita के पाँचवें अध्याय के तेरहवें श्लोक में बताया गया था कि सारे कर्मों को वह त्याग देता है और कुछ मन में, मन जो है वह भगवान में लगा कर रखता है, उसी बता रहे हैं। साथ ही वह त्याग शब्द का अर्थ जानना चाहता है, जानना चाहते थे, जिससे त्यक्त्वा कर्म फला संगात, गीता 4.20। जो कुछ हम कर्म इत्यादि करते हैं उसके फल की आसक्ति को त्याग, त्यागो। दो शब्द आए थे ना, एक आया था संन्यास और दूसरा आया था त्याग, तो उन दोनों के अर्थ, दोनों, दोनों के अर्थ को वो अलग-अलग समझना चाहिए, जैसा श्लोकों में वर्णित किया गया था। तो यह रेफरेंस दे रहे हैं, समझ रहे हैं? यह मतलब बलदेव विद्याभूषण जी की यह शैली है, यह स्टाइल है। यह प्रश्न अर्जुन क्यों कर रहे हैं, तो यह रेफरेंस दिया जा रहा है कि भाई पहले कुछ बात हुई थी, पहले कुछ बातें हुई थी, लेकिन वह क्लियर नहीं हो, मतलब कुछ उसी को फिर से, तो शायद थोड़ा कुछ कंफ्यूजन हो गया, तो वही पूछ रहे हैं संन्यास और त्याग में क्या अंतर है। अब यह देखिए, यह बहुत महत्वपूर्ण है। आगे देखिए, क्या यह शब्द दोनों एकदम अलग अर्थ रखते हैं, जैसे पेड़ और पत्थर? समझ रहे हैं, पेड़ और पत्थर दोनों अलग-अलग शब्द है या नहीं है? है ना, अलग-अलग है ना, पृथक पृथक है कि नहीं है? थोड़ा फिलोसफी है। पेड़ और पत्थर अलग-अलग शब्द है कि एक ही शब्द है?
अलग अलग।
अलग-अलग है, गुड, अलग-अलग, अलग-अलग है, पृथक है। अब आगे देखिए क्या लिख रहे हैं, या फिर इनकी एक जैसे अर्थ होते हैं, जैसे कुरु और पांडव। अब देखिए कुरु और पांडव दोनों सुनने में अलग-अलग लगते हैं, लेकिन क्या पांडव कुरु नहीं है?
पांडव कुरु है कि नहीं है?
है प्रभु।
है, है ना, पांडव कुरु वंश में है ना, तो कभी कभी इनको कुरुनंदन कहा जाता है, इनको भी कुरु कहा जाता है। तो कुरु श्रेष्ठ, कुरुनंदन भगवान भी इसको संबंधित किए है। वैसे तो वह पांडव है लेकिन कुरु कहा जा रहा है, मतलब जैसे पांडव है लेकिन पांडव और कुरु में कोई विशेषतः अंतर नहीं है, कोई विशेष अंतर नहीं है, केवल शब्द भेद है। पर्यायवाची शब्द पढ़े हैं ना, समानार्थक क्या कहते हैं उसको, अलग अलग शब्द, सेम मीनिंग, इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो पढ़ते थे कभी, बोलो क्या कहते हैं बताइए।
प्रभु।
हाँ
समानार्थक शब्द।
हाँ, तो हिंदी में कहते हैं कुछ ऐसे ही कहते हैं, ठीक है। तो एंटोनिम एंड साइनो, साइनो ऐसा, साइनोनिम ना, ऐसा कुछ कहते हैं, ठीक है। तो अलग अलग शब्द है लेकिन एक जैसा रहता है, ठीक है, कि संन्यास और त्याग समर्थक शब्द है या दोनों पृथक है, वही बता रहे हैं, समझ रहे हैं ना।
प्रभु जी सिनोनिम।
अभी वही प्रश्न ही क्लियर किया जा रहा है, आंसर नहीं दिया जा रहा है, ध्यान रखिएगा। यदि इन शब्दों का अर्थ एकदम अलग है तो मैं संन्यास और त्याग के अलग अलग स्वभाव को समझना चाहता हूं, पृथकत्वम। आप सुने थे ना कि श्लोक में स्वाम इच्छामि वेदितुम पृथक केशी निषूदनम, तो कह रहे हैं कि अलग है, अलग अलग है, तो हमें अलग अलग तत्व में समझाइए कि यह क्या है और यह क्या है, और अगर एक है तो भी बता दीजिए कि वह क्या है। और यदि यह पर्यायवाची है और एक एक ही वस्तु को वर्णित करता है तो वह भी मैं जानना चाहता हूँ। समझ रहे हैं क्या कहा जा रहा है कि संन्यास और त्याग अलग अलग है तो यह बताइए उनका भेद और भेद किस प्रकार से अलग अलग है, और अगर एक ही है तो बताइए कैसे। है हमने पढ़ा होगा ना, आप लोगों ने पढ़ा होगा, कभी कभी हम लोग पढ़ते थे कि भाई क्या दोनों में सिमिलरिटी है और क्या डिफरेंसेस है, आंसर लिखिए, पांच सिमिलरिटी और पांच डिफरेंसेस, इस प्रकार से पढ़े हैं ना, पढ़ते थे हम लोग कभी कभी। आगे क्या रहे हैं, अब देखिए ये भी बहुत अच्छा है। हे महाबाहु Krishna, आप हृषीकेश हैं और इस कारण से आप मेरी बुद्धि की क्रिया को जागृत कर रहे हैं और आपने ही यह संशय मेरी बुद्धि में उत्पन्न किया है। अरे अद्भुत है प्रभु, क्या लाइन है, सुनो। हे Krishna महा, हे महाबाहु Krishna, आप हृषीकेश हैं और इस कारण से आप मेरी बुद्धि की क्रिया को जागृत कर रहे हैं और आपने ही यह संशय मेरी बुद्धि में उत्पन्न किया है। बहुत रोचक है, बहुत इंटरेस्टिंग है। अब यह प्रश्न बनेगा कि भगवान ने यह प्रश्न अर्जुन के चित्त में क्यों उत्पन्न होने दिया, क्योंकि इससे सर्वधर्मान परित्यज्य सारी बातें भगवान को बोलने का मौका मिलेगा। जैसे आप जानते हैं सनातन गोस्वामी को श्रीमान चैतन्य महाप्रभु ने शक्ति दी कि वह जिज्ञासा कर सके और दशाश्वमेध के घाट पर जिज्ञासा कराया और प्रश्न का उत्तर दिए। <laughs> और रामानंद राय जी को शक्ति दे रहे हैं कि वह उत्तर दे सके।
है? भगवान प्रश्न कर रहे हैं और वह उत्तर दे रहे हैं। और स्वयं रामानंद राय जी कहते हैं कि मुझे पता नहीं है कि यह प्रश्न कर रहे हैं, मुझे पता नहीं है कि इसका क्या उत्तर होगा, लेकिन मैं एक वीणा की तरह हूं प्रभु, आप बजाने वाले हैं, है ना। ऐसे महाप्रभु क्यों करते हैं अपने भक्तों को? अपने भक्तों को यश देने के लिए। अब जैसे अगर भागवतम में भी देखेंगे तो योग माया देवी दुर्गा को भगवान आदेश देते हैं कि तुम जाओ, हे गच्छ देवी बज्रम भद्रे, बज्रम भद्रे, हे, हे देवी आप ब्रज में जाओ और जाकर के बलदेव जी जो अभी देवकी के गर्भ में पल, पल रहे हैं उनको रोहिणी के घर में ट्रांसफर कर दो। अब योग माया और हे देवी तुम इस प्रकार से करो, मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूं कि तुम्हारा कलयुग में मुझसे भी अधिक पूजा होगा। अब योग माया देवी वहां कहती है कि मुझे नहीं पता कि मैं ये कैसे करूंगी, मुझे नहीं पता, लेकिन क्योंकि भगवान का आदेश है तो प्रयास करती हूँ। और भगवान का आदेश था तो उन्होंने प्रयास किया और स्वतः हो गया, है ना। अब जैसे वहां पे भी वसुदेव जी के हाथ में भगवान थे, लेकिन वसुदेव जी की बेड़ियां लगी हुई थी, गेट बंद थे। और वसुदेव जी अगर कंफ्यूज कर जाते, अरे ये तो गेट लगा हुआ है, बेड़ियां लगा हुआ, हम नहीं जा पाएंगे प्रभु, कैसे होगा, तो संदेह था। लेकिन बिना, अब वहां देखिए क्या वसुदेव जी कोई प्रश्न उठाते हैं? नहीं उठाते हैं, बस सीधे चलना शुरू कर देते हैं। और जैसे ही चलते तो हाथ से बेड़िया खुल गई, ढाई से कदम बढ़ाए, पाँव की बेड़िया खुल गई, थोड़ा कदम बढ़ाए तो गेट खुल गया। यमुना देवी, यमुना देवी इतना विशाल रूप लेकर के रखी थी, थोड़ा सा आगे बढ़े, यमुना देवी शांत हो गई। पानी इतनी जोर की पड़ रही थी, बलराम जी आ गए। तो मैं खाली खाली कह रहा था कि भगवान का, भगवान इस प्रकार, प्रकार से कराते हैं। तो ये अभी अर्जुन के मन में यह प्रश्न उठा रहे हैं, समझ रहे हैं ना। तो एकदम से प्रश्न क्यों करने लगे? अभी तो सत्रहवें अध्याय में बात हुई थी कि ओम तत्सत भगवान के नाम पे बात हो रही थी, तो यहाँ पर एकदम से बात आ गई संन्यास और त्याग की। तो ये सब क्यों आ रहा है? तो भगवान की इच्छा से ही यह प्रश्न अर्जुन कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि अर्जुन की चेतना कितनी ऊंची है, समझ पा रहे हैं? कितनी ऊंची चेतना है। सामने इतने बड़े महायुद्ध का विगुल बज चुका है, शंख बज चुका है, और यह विचार कर रहे हैं कि संन्यास और त्याग में क्या अंतर है। और मान लो आप लोग भगवत गीता सुन रहे हैं और भगवत गीता सुनने के बाद अगर बोले यहां से जैसे निकले भगवत गीता खत्म हुआ कि युद्ध करना है, पंद्रह पंद्रह गुंडे, पंद्रह पंद्रह वो बॉक्सर बड़े बड़े खड़े हैं आपको मारने के लिए, भगवत गीता में मन लगेगा? बताइए? छह छह गुंडे खड़े हैं गोली लेकर के, अब गीता सुन पाएंगे? कौन सुन सकता है? हिम्मत है? ये हिम्मत है। लेकिन इनकी, इनको देखो कोई चिंता नहीं है, करोड़ों लोगों से युद्ध करनी है लेकिन कोई चिंता नहीं है।
प्रश्न कर रहे हैं संन्यास और त्याग पे, क्या उचित इतना है, एक, एक, एक शुद्ध भक्त का यह लक्षण है। तो पॉइंट क्या है कि हे ऋषिके, हे ऋषिकेश, ऋषिकेश कहने का अर्थ है कि जो इंद्रियों के स्वामी है, इंद्रियों का अर्थ हो गया मन और बुद्धि के भी जो स्वामी है, तो आप मन और बुद्धि के स्वामी है, अतः आप यह प्रश्न जागृत कर रहे हैं। यह ऋषिकेश शब्द का महत्व यहाँ पर है। आगे कह रहे हैं आपने केसी का वध किया था, इसलिए आप मेरे संशय का भी वध कर सकते हैं। शब्द था ना केशी निषूदन, आया था ना, केसी नाम का एक दैत्य था, भगवान ने मारा था उनको। कहाँ मारा था याद है? कोई गए क्या? कहाँ मारा था?
केशी घाट।
केशी घाट।
कभी गए वहां पे?
जी प्रभु जी अभी तुरंत कहते हैं।
अभी तुरंत गए थे। भगवान ने मारा था। कौन से पिस्टल से मारा था? ए के फोर्टी सेवन लाया बोल ऐसा मारा था? हा? कैसा मारा था?
हाथ से मारा था।
हाथ से मारा था, कोई पिस्टल नहीं लाया। भगवान महाबाहो, भगवान अपने हाथ से उसके मुंह में हाथ डाले और उसको फील हुआ कि कोई मेरे मुंह में एकदम जलता हुआ लोहा डाल दिया। और फिर करकटे की, करकटे फल होता है ना, मतलब खीरा या फिर लौकी की तरह वह फट गया का मुंह। तो जैसे आपने केसी का छेदन कर दिया था, वैसे ही हे प्रभु मेरे संशय का छेदन करिए। त्याग के संबंध में तो संन्यास और त्याग के संबंध में उसका छेदन कर दिया। देखिए बहुत महत्वपूर्ण बात है, भक्ति में संशय होना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसका बने रहना यह बहुत दिक्कत है, फिर भक्ति करने में दिक्कत आ जाएगी। संशय मतलब कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उसका निवारण तुरंत कर लेना चाहिए। यहाँ पर अर्जुन जिसको कर रहे हैं, है ना, तो ये बहुत ही जरूरी है, ध्यान रखिए। संशय होना जीवन में कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसका निवारण हो जाना चाहिए। ओके, तो गीता भूषण टीका समाप्त हो गया। आ, क्या करेंगे, तात्पर्य पढ़ के खत्म कर लेंगे आज, कल का वेट करेंगे? नो रिस्पॉन्ड, क्या करना है?
कल करते हैं प्रभु जी।
Okay good, okay, तो tomorrow we will continue. Okay, Hare Krishna. Shrimad Bhagavad Gita यथारूप की जय, जगत गुरु SrilaPrabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे hari hari बोल। ओके, तो प्रश्न भी है क्या, पूछिए।